Hi friends, आप देख रहे हैं वी.एस एस्ट्रोलॉजी। मैं गौरव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं वी.एस एस्ट्रोलॉजी में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे mars in ninth house, मंगल आपकी कुंडली के नवे घर या नवे भाव में होंगे तो क्या फल देंगे। दोस्तों, लेसन की शुरुआत करने से पहले कुछ बातों का विशेष ध्यान रखें। पहली बात कि मंगल की तीन दृष्टियां होती हैं, चौथी, सातवीं और आठवीं। यदि आप जानना चाहते हैं कि दृष्टियां क्या होती है तो इस चैनल की playlist astrology lesson in Hindi में जाएं, फर्स्ट वीडियोस देखें, आपको एक बेसिक जानकारी मिल जाएगी। अगली बात दोस्तों ये कि मंगल का मैं जो भी रिजल्ट बताऊं, जो भी परिणाम बताऊं, चाहे वो अच्छा हो चाहे बुरा हो, उसके अनुपात पर पहुंचने से पहले उसकी डिग्री देख लें। मंगल के जो रिजल्ट हैं, अच्छे रिजल्ट ज़्यादा होंगे या बुरे रिजल्ट ज़्यादा होंगे या कम होंगे, इस अनुपात पर को जानने से पहले उसकी डिग्री देख लें। यदि मंगल की डिग्री 10 से नीचे या 20 के ऊपर है तो ही वो अपने कम फल दे पाएंगे, चाहे उनके फल अच्छे हों चाहे बुरे हों, कम देंगे। यदि मंगल की डिग्री 10 से लेकर 20 तक है तो ही वो अपने ज़्यादा फल देंगे। तो मंगल की डिग्री देख लें। दोस्तों, मंगल जब नवे घर में होते हैं तो अक्सर नवा घर और दसवां घर पिता का घर माना जाता है। तो नवे घर में यदि मंगल होते हैं तो अक्सर व्यक्ति की पिता से आ, या तो नहीं बनती या कुछ ना कुछ मन मुटाव चलता रहता है या कहा सुनी कुछ ना कुछ छोटी मोटी चलती रहती है, जो अक्सर आ, मेरा देखने में आया है। मैं यह नहीं कहता कि सभी के साथ ये होता है, लेकिन अधिकतर मैंने देखा है कि मंगल जब नवे घर में होते हैं तो पिता के साथ व्यक्ति की कहा सुनी या खटपट छोटी मोटी चलती रहती है। तो ये मंगल का एक सामान्य एक आ, रूल है, एक रिजल्ट है। तो मंगल ये चीज़ करते ही करते हैं। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं कि मंगल नवे घर में अलग-अलग राशियों के साथ होंगे, अलग-अलग नंबर्स के साथ होंगे तो क्या फल देंगे। दोस्तों, यहाँ पे आपको एक बार मैं बता देता हूं कि मंगल किन राशियों के साथ अच्छे और किन राशियों के साथ बुरे फल देंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं अच्छे फल किन राशियों के साथ मंगल देते हैं नवे घर में। दोस्तों, वो राशियां हैं एक नंबर या मेष राशि के साथ, पांच नंबर या सिंह राशि के साथ, छह नंबर या कन्या राशि के साथ, सात नंबर या तुला राशि के साथ, आठ नंबर या वृश्चिक राशि के साथ, नौ नंबर या धनु राशि के साथ, दस नंबर या मकर राशि के साथ और बारह नंबर या फिर मीन राशि के साथ मंगल जब दस नौवें घर में होंगे तो वो अपने अच्छे फल देंगे। इसके अलावा जो मंगल जो बची राशियां हैं उनमें बुरे फल देंगे। बची राशियां कौन सी है? दो नंबर या वृषभ राशि, तीन नंबर या मिथुन राशि, चार नंबर या कर्क राशि। चार नंबर के साथ दोस्तों मंगल नीच के माने जाते हैं, तो यहाँ पर अपनी महादशा अंतर्दशा में बहुत बुरे फल देंगे। और ग्यारह नंबर या फिर कुंभ राशि के साथ यदि मंगल नवे घर में है तो अपने बुरे फल मंगल देते हैं।
दोस्तों मंगल 10 नंबर के साथ उच्च के माने जाते हैं, लेकिन यहाँ पर मंगल के सम फल मिलते हैं, मतलब ज़्यादा अच्छे फल भी नहीं मिलते, ज़्यादा बुरे फल भी नहीं मिलते। चाहे मंगल यहाँ पर उच्च के हों, लेकिन उतने ज़्यादा अच्छे फल मंगल नहीं दे पाते। <clears throat> लेकिन इसके अलावा जो बची राशियाँ मैंने कही, एक नंबर पाँच, छः, सात, आठ, नौ और बारह नंबर जो है मैंने जो कहा, उनमें मंगल अपने अच्छे फल देते हैं अपनी महादशा या अंतर्दशा में। क्या अच्छे फल देते हैं दोस्तों, वो मैं आपको बता देता हूँ। जब मंगल की महादशा या अंतर्दशा व्यक्ति को चल रही होगी तो जैसा मैंने कहा कि चूंकि नवा घर पिता का घर भी माना जाता है, तो हो सकता है कि कहीं कहीं ना कहीं पिता से खटपट मनमुटाव चलता रहे, हो सकता है। ये हंड्रेड परसेंट ये सटीक नहीं देखा, लेकिन मैंने मान लीजिए सौ कुंडलियाँ देखी है तो उनमें से सेवेंटी परसेंट कुंडलीज में ऐसा निकल के आया है कि आ, अपने पिता से कुछ खटपट चलती रहती है, भले ही मंगल कितने ही अच्छे क्यों ना बैठे हों। लेकिन उसके अलावा यदि बात करूं तो व्यक्ति का भाग्य बहुत साथ देता है, व्यक्ति का भाग्य साथ देने वाला होता है। और स्पेशली यदि आठ नंबर या फिर वृश्चिक राशि के साथ मंगल यदि बैठे हों तो बहुत अच्छा भाग्य साथ देता है व्यक्ति का। कम काम करता है और उसे ज्यादा फल मिल जाता है मंगल की महादशा या अंतर्दशा में। इसी के साथ साथ दोस्तों व्यक्ति धर्म को मानने वाला हो जाता है। साथ ही साथ जब मंगल अपनी दृष्टि बारहवें घर में डालते हैं तो व्यक्ति का जो, जो भी खर्च करता है वो इन्वेस्टमेंट में चेंज हो जाते हैं और उससे बाद में कुछ ना कुछ उसे फ़ायदा मिलता है, खर्चों से फ़ायदा ज़रूर मिलता है। जब मंगल अपनी दृष्टि तीसरे घर में डालते हैं तो यहाँ से रिलेटेड भी पॉजिटिव रिजल्ट मिलता है। जो भी छोटी मोटी यात्राएं करता है वो फिजूल नहीं जाती, उससे ज़रूर उसे फ़ायदा मिलता है। छोटे भाई बहनों से व्यक्ति की बनती है, व्यक्ति का पराक्रम बहुत मजबूत होता है मंगल की महादशा या अंतर्दशा में। जब मंगल अपनी दृष्टि चौथे घर में डालते हैं तो यहाँ से रिलेटेड भी पॉजिटिव रिजल्ट मिलता है। व्यक्ति यदि मंगल की महादशा अंतर्दशा में मकान, भूमि, गाड़ी, वाहन खरीदना चाहता है, बनाना चाहता है तो बिल्कुल आसानी से खरीद लेता है, आसानी से बना लेता है। माता से व्यक्ति की बनती है मंगल की महादशा या अंतर्दशा में। अब दोस्तों इसी के विपरीत यदि मंगल दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर या ग्यारह नंबर के साथ यदि होंगे नवे घर में तो यहाँ पर नेगेटिव रिजल्ट मिलेंगे मंगल की महादशा या अंतर्दशा में। क्या नेगेटिव रिजल्ट मिलेंगे? पिता से व्यक्ति की नहीं बनेगी, धर्म को मानने वाला व्यक्ति नहीं होगा और भाग्य व्यक्ति का साथ नहीं दे पाएगा। जब मंगल अपनी दृष्टि बारहवें घर में डालेंगे तो फिजूल का खर्च, फिजूल का व्यय व्यक्ति का होता रहेगा। अस्पताल के खर्चे होने के भी चांसेस रहते हैं मंगल की महादशा या अंतर्दशा में। जब मंगल अपनी दृष्टि तीसरे घर में डालते हैं तो व्यक्ति फिजूल की छोटी मोटी यात्राएं करता ही रहता है, छोटे मोटे चीज़ों में खपता ही रहता है। छोटे भाई बहनों से व्यक्ति की नहीं बनती और पराक्रम भी थोड़ा छोटा मोटा डगमगाया रहता है। जब मंगल अपनी दृष्टि चौथे घर में डालते हैं तो माता से हो सकता है व्यक्ति की ना बने या फिर माता से दूरी हो जाए व्यक्ति की मंगल की महादशा या अंतर्दशा में। मकान, भूमि, गाड़ी, वाहन यदि व्यक्ति खरीदना चाहता है, बनाना चाहता है तो नहीं खरीद पाता या फिर उसे बहुत कठिनाई जाती है खरीदने में या बनाने में। तो इस तरह मंगल अपने नेगेटिव रिजल्ट देते हैं अपनी महादशा या अंतर्दशा में जब वो दो, तीन, चार या फिर ग्यारह नंबर के साथ हो।
दोस्तों, यह मैंने आपको बताया कि मंगल अलग अलग राशियों के साथ अलग अलग नंबर्स के साथ यदि नवे घर में होंगे तो क्या फल देंगे। एक बात एक बार फिर ध्यान रखिए दोस्तों, चार नंबर के साथ मंगल नीच के माने जाते हैं तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा फल देंगे, लेकिन दस नंबर के साथ भी मंगल उच्च के माने जाते हैं, लेकिन यहाँ पर उतना अच्छा फल, उतना सेटिस्फैक्ट्री रिजल्ट नहीं मिलेगा। बाकी राशियां जो मैंने बताई उनके साथ मंगल बहुत अच्छे फल देंगे। यदि आपको मंगल के बुरे फल मिल रहे हैं तो उसका एक उपाय है, उनका एक मंत्र है, ओम अंग अंगारकाय नमः। ओम अंग अंगारकाय नमः। इस मंत्र की एक माला का जप आप जरूर करें रोज, आपको मंगल के जो दुष्प्रभाव हैं, जो खराब फल मिल रहे हैं, उनमें जरूर शांति मिलेगी। चलिए दोस्तों, मुझे विश्वास है कि आपको ये वीडियो पसंद आया। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक करें, इसे शेयर करें। साथ ही साथ दोस्तों, आपको एक आपके फ़ायदे की बात बता दूं कि यदि आप astrology jyotish सीखना चाहते हैं, यदि आप अपनी कुंडली खुद पढ़ना चाहते हैं बिना किसी की मदद के, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। और यदि आप अपने राशिफल भी जानना चाहते हैं तो भी इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आपने ये वीडियो देखा दोस्तों, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Bye bye.